दोस्तों, आज का टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि आज मैं एक ऐसे विषय में बात करूंगा जो सभी के लिए कॉमन है और सभी के लिए जानना बहुत ही ज़रूरी है। यह विषय है पानी के बारे में कि पानी हमें खड़े होकर क्यों नहीं पीना चाहिए, क्योंकि अक्सर हम सभी ये गलती करते हैं। हम सभी को पानी के फ़ायदे के बारे में तो ज़रूर पता है, हमें ये पता है कि पानी पीना सेहत के लिए बहुत अच्छा है, हमें कितना लीटर पानी पीना चाहिए और पानी पीने के क्या-क्या फ़ायदे हैं, लेकिन खड़े होकर पानी पीने के नुकसान हम सभी में से बहुत ही कम लोगों को पता होते हैं। तो चलिए आज इस वीडियो में मैं आपको बताता हूँ इसी टॉपिक के बारे में, और अगर आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो आप शायद शायद ही दोबारा से खड़े होकर पानी पीना चाहेंगे। तो आप मेरी इस वीडियो के साथ एंड तक बने रहें। ज़्यादातर लोग खड़े होकर ही पानी पीते हैं और खड़े होकर पानी पीने से हमारे शरीर के ऊपर बहुत ही तरह के दुष्प्रभाव पड़ते हैं। जब हम खड़े होकर पानी पीते हैं तो ये आसानी से प्रवाह हो जाता है। यह लार्ज मात्रा में हमारी इंटेस्टाइन्स में जाकर हमारे पेट की दीवार के ऊपर लगता है। इससे पेट की दीवार और उसके आसपास के अंगों को प्रभावित करता है और लंबे समय तक अगर ऐसे ही प्रभावित करे तो इससे हमारे पाचन तंत्र के ऊपर प्रभाव पड़ता है और दिल के गुर्दे की समस्या हो जाती है। खड़े होकर पानी पीना हमारे शरीर में मौजूद अन्य तरल पदार्थों के संतुलन को बिगाड़ता है और हमारे शरीर की हड्डियों के जोड़ों के अंदर मौजूद तरल पदार्थ की भी कमी कर देता है। इससे जोड़ों के दर्द और गठिया जैसी बीमारियां उत्पन्न होती हैं। तो आप समझ लीजिए कि अगर आप खड़े होकर पानी पीते हैं तो आपको घुटनों के दर्द की प्रॉब्लम जल्दी महसूस होने लगेगी। जब हम खड़े होकर पानी पीते हैं तो ये हमारे गुर्दे के माध्यम से ज़्यादा छने बिना गुर्दे से आगे निकल जाता है। इस कारण से रक्त में गंदगी इकट्ठी हो जाती है, जिससे गुर्दे और दिल की बीमारियां होती हैं। खड़े होकर पानी पीना सीने में जलन और अल्सर जैसी बीमारियों को भी जन्म दे सकता है। तो कभी भी खड़े होकर पानी नहीं पीना चाहिए क्योंकि इससे घुटनों के ऊपर भी जोर पड़ता है, तो फिर घुटनों की प्रॉब्लम तो आएगी ही और इससे अर्थराइटिस होने का भी खतरा रहता है। तो ये है नुकसान खड़े होकर पानी पीने के। हमें आशा है कि अब से आप खड़े होकर पानी पीना कम कर देंगे और धीरे-धीरे बंद कर देंगे। हेल्दी रहिए, खुश रहिए और हमारे चैनल के साथ बने रहिए। ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट्स में बताना मत भूलिएगा। एक नए अच्छे टॉपिक के साथ मिलेंगे। खुश रहें। Thank you so much.